जो बैडमेन बावू ला रही है यह भोजपूरी और उडिया में बन रही है और भोजपूरी सेंट्री है और अच्छे तरह से हम लोग इंटर किये हैं इस फिल्म नगरी में और बावू का जो क्याक्टर है जो हमारे सोचल भोजपूरी में सोचल पड़िस को लेते हुए है और इसका अंधर की कहानी तो अभी बताने लाइक नहीं है लेकिन बहुत अच्छे कहानी है और बहुत ही समाजिक सब लेते हुए इसमें इंटर्टेंग्मेंट भी है और सब चीज है कि प्रग्वार फिल्म में हम लोग लिए है ये रानी चेटर जी है भुष्पुरी की इस्टार नाइका है और वहां से बावुसांद को लेंगे उडिशा से चो इस्टार है उडिया में और वहां से तीस सालों से उडिया इंड़स्ट्री के उत्म और अपराजिता महंति ये ये दिदो और जोनों टीन वहां से उडिशा से हैं और एक वहां बंबे से हैं और एक भॉष्पुरी अजो है तरफ पुडिया है कैसे ताल में बिठाए ये है उसका जुड़ा हुआ हुआ हम लोग के जो कल्छ्रम का थE अबापना घंब यहार के नेपाल के तार जो समाजिक जो मामला है उसको देखते हुए बनाए है और हम लोग उसको बहुत अच्छे डंग से हर जगा अपना सिंटर है वो सुटिंग करने का और सब चीज वहां के लोग सभी उपलापते हैं और हमारे डारेक्टर साब जो ब्रजबुसं जी है इसके बहुत अच्छे नितले असबाई हैं और भी बहुत अच्छे काम करने में तो लोग सम्हाल लेंगे किस तरह की फिल्म है किस तरह की कहानी डेवलप करें देखिए यह बैड मैन बाभू यह जो फिल्म है एक तो पहली बात है कि बिल्कुल डिफरेंट है इन दिनों सब लोगों लगभग जानते ही हैं कि भुजपूरी काफी मृत प्राय जैसा हो गया था बीच में और एक आवस सकता थी कि कुछ उसके लिए कुछ और हटके किया जाए चुकि बड़ा हेकनिट धंग से कहीं चीजे कहीं वही ठाकुड की कहानी वही सारी बाते थी गानों का स्टाइल वही रहता था टाइटिल वही पुड़ाना प्रितिया और सईया पे जुरा होता था तो हमने अल्वेज एक्सपेरिमेंट किया है पहले भी हमारी सारी फिल्म में जाके वह गुड मैं थावित हो लेकिन लोगों को फिलहाल एक बैड मैं नाम रखा गया बैड मैं बादो और दरसल इसमें जो है सो हमारे बिहार में जो दबंगई एक सब्द है जो यूज होता है बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल करते हैं तो उन चीजों को भी दरसा जाया गया है और बहुत ही अच्छा एक मने समाजी को यह सारी चीजों को इसमें दिया गया है इस इतके इन भी एक एवार्ड विनिंग फिल्म भी होगी ने वी कि टैक्स फ्री भी हो इस तरह की बाते हैं इसमें कुछ ऐसी और बहुत ही मनुरंजक भी है सब तरह से हैं लेकिन उनके चेहरे चुकी रेकर्डिंग में अभी उपलब्द नहीं था तो आईये आईये तो उपलब्द नहीं था इसलिए अभी जोड़ा नहीं है लेकिन सब लोग धीरे धीरे जुरते जाएंगे अभी हमारे साथ गेस्ट में भी बहुत सारे लोग आ रहे हैं जैसे अभी देखिया अभी देश जी आ गए हैं तो रानी जी इसमें में हिरोईन है और जैसा कि हमारे निर्माता ने बताया है कि बाबुसान उरिशा के हिरो हैं उन्हें के माँ फादर का रोल भी वहीं से लिया है हमने वह बहुत पुराने माने स्टार ये रही है या फादर मद दिगज जो हमारे सब्जेक्ट में सूट करते हैं उन्हों को रखा जाएगा और फिल्म में का अल्मोस्ट कमर्शियल फिल्म होगी इसकी सूटिंग कुछ पॉर्शंस उरिशा में करेंगा पूरी या भोवनेश्वर और बाकी पॉर्शन बिहार में कुछ राची में भी बड़े टेस्ट से अच्छे धंग से इसको बनाई जाएगे फिल्म प्यास से आज गानों में आठ गाने हैं और बड़ा आपको आश्यल लेगा कि मेरे आठो गाने बिल्कुल डिफरेंट लगेंगे आपको जैसा कि टाइटिल देखा कि थोरा अंगरे जी मिला हुआ है बै अलग लगेगा कानों को नहीं लगेगा कि हैं पचास बर सुन चुके हैं वही धून सब है तो कफी डिफरेंट के रतने जी ने बहुत अच्छा संगीत दिया है मिथले जी हमारे मिथले सिन्हा जो नभारत टाइमस में थे अभी वहां से रिटार्ड हुए हैं उनके गाने ह हैं और बहुत ही अच्छा प्रयास किया जा रहा है कि फिर शुटिंग बस यह कास्ट जैसे सब फाइनल हो जाता है तो हम लोग सुटिंगे स्टाट कर देंगे जैसे पहले कर लेंगे उसके बाद फिर बिहार का दौरा किया जाएगा जाने जाते हैं और आज मुरदी फिल्म आप बादमें बादू का है क्या कहना चाहिए तेली वर किसी अच्छा नायम से फिल्म से फिल्म मतरिया तभी उसकी केचाल बुराई है कि दिखती है इसलिए इसले बेड़ में बोला गया जिसमें अचाही नहीं हो वी बुराही दि मेरी अगर मैं एक राज की बाद बता दूंग भुसन जी के साथ मैंने अपने संगर्ष की शुरुआत की थी इनके पास से पहला संगर्ष किया था और मेरी बदकिस्मती मेरा बैडल लग की आज तक कभी काम किया नहीं अब जो रहा है आज इनके वडल में खाड़ा हूं यह म अगे क्या होगा मैंने जानता हूं लेकिन मेरी संपोल दुआ है सर के साथ कुछी रोल बताया है कि अधिया है कि मुष्परदाब जी आफ जी का साथ मिलेगा ऐसी इमीद है और साथ देंगे इसमें और हम लोग साथ होंगे और बाकी जो है बहुत दूनों से हमारी भी इच अधिया था क्योंकि मेरे दिमाग में एक ऐसा रहा कि इनका एक डिफरेंट देखा भोजपुरी में भी बहुत सारे विलन हैं लेकिन इनका देखा कि यह अपने गेटप पे सब चीजों पर वर्क आउट करते हैं जैसे उस जमाने में प्रांसा होगे रखिया करते थे या औ अब से मेरे एक्षा थे कि करें साथ लेकिन करें तो कुछ अच्छा हो तो साइद वो मकाव इसमें आ रहा है तो हम लोगे रूसाथ करेंगे ब्रदी पुस्पाजी आये हैं क्या करें पुस्पाजी बरना है पुस्पाजी को बिल्कुल अलग वोल में देखिएगा और अब इसे बात कीजिए किस तरह का रूल सर ने दिया आपको समय जो कहा है ना धाय का तो धाय का नाम बोलने से सबसे पहले आप लोग की आधर रायक पनना धाय थी अर्तिहाश में मसूर है वो तो धाय काम है तो जनम देना और इस बच्चे की रक्षा करना जिसकी कोई नही सब्सक्राइब करना जिसकी काम किया और एक इतना अच्छा उद्दश्य है इस फिल्म में कि मेरे बोलने से शायद उतना प्रभाव नहीं पड़े जितना अगर आप लोग भी फिल्म देखने के बाद इसके बारे में लिखें बहुत ही उद्दश्य है और मैं तो इनकी कहा अच्छानी सुनकर अपना करेक्टर सुनकर इतनी खुश होए कि मैं का बता हुआ है मैं दो लेंगे जो मन रहे बोच्पूर में औरिया में तो क्या कहना चाहेंगी मैं तो चाहूंगी कि हिंदी में बने बेकाज ये फिल्म का जो कान्वास है हाँ कान्वास है और जो देश झाल